So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं रिलायंस पावर एलटीडी के बारे में और हम सब लोग इसे आर पावर के नाम से भी जानते हैं। और गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक में यहाँ पर आज हमें गिरावट देखने को मिल रही है, बट कहीं ना कहीं कुछ ऐसे लेवल्स में आपको बताने वाला हूँ, उन लेवल्स के हिसाब से अगर आप इस प्राइस पे भी ख़रीदते हो रिलायंस पावर को तो तगड़ा पैसा आप इसमें कमा सकते हो। तो गाइस मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, इसके पीछे का रीज़न क्या है, तो बिल्कुल इस वीडियो में मैं बताऊंगा और हम मल्टीपल चार्ट फ्रेम पर इसको देखेंगे, क्या कुछ इसका मोमेंटम इसमें बन रहे हैं, क्या कुछ एनालिसिस होगा इसमें, वो काफ़ी कुछ बातें मैं इसमें बताने वाला हूँ। तो गाइस काफ़ी कुछ बातें करेंगे, तो चैनल पर अगर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस बात कर रहे हैं रिलायंस पावर एलटीडी के बारे में और देखें तो जो इसका करंट प्राइस चल रहा है, अभी लाइव मार्केट में मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो इसका जो करंट प्राइस चल रहा है तेरह रुपये पचपन पैसे का है और देखा जाए तो माइनस पच्चीस पैसे तक स्टॉक नीचे की ओर गिरता हुआ नज़र आ रहा है। 1.81% का स्टॉक में गिरावट है, 1.81% की स्टॉक में गिरावट हमें आज देखने को मिल रही है। सो गाइस अगर आप एक स्विंग ट्रेडर हो या मान लीजिए आप एक नए निवेशक हो, नए निवेशक अगर हो तो कुछ लेवल्स को ध्यान में रखिएगा। अगर आपके पास छोटा सा अमाउंट हो या मान लीजिए फोर थाउजेंड, फाइव थाउजेंड और ऐसे अमाउंट को आप <clears throat> अलग-अलग स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो रिलायंस पावर उनमें से एक हो सकता है। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ गाइस, क्योंकि अगर रिलायंस पावर में मान लीजिए कुछ इस तरीके का लेवल बन रहा है, कुछ इस तरीके का लेवल बना, ये हुआ ए वन टॉप, फिर ऊपर गया, फिर हमें लग रहा है कि डबल टॉप बन सकता है, बट सडनली ये साइडवेज चले जाता है, तो हम यहाँ पर कुछ लेवल्स बना देते हैं, तो उन लेवल्स पे ब्रेकआउट दे देता है, तो आप अपना अमाउंट जो 25% है वो अमाउंट यहाँ पर आप इन्वेस्ट कर सकते हो और ऊपर बढ़ने पर और 25 आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। और आपको कंफर्म हो गया कि आपको और ये स्टॉक ऊपर जा सकता है तो आप अपना 50% अमाउंट भी इन्वेस्ट कर सकते हो। तो कहीं ना कहीं अगर लॉस भी होगा तो पहले 25% का होगा अगर स्टॉक नीचे आ गया, बट अगर वो कंटिन्यू बढ़ रहा है तो आपको 100% का प्रॉफिट हो सकता है गाइस। तो ऐसा अगर आप स्ट्रेटेजी के साथ इन्वेस्ट करोगे तो आप बिल्कुल पैसा कमा सकते हो। तो कैसे करना मैं आपको बताता हूँ।
तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो, पहले तो हम इस लेवल पे आ जाते हैं। तो जैसे कि मैंने बोला कि स्टॉक ऊपर गया था, यहाँ पर रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस लेके नीचे आया और इस लेवल पे इसने लिया सपोर्ट, फिर ऊपर गया, फिर से उसी लेवल पे रेजिस्टेंस लिया। तो हमें लग रहा था कि कंटिन्यूसली इस लेवल तक आ सकता है, नौ रुपये पंद्रह पैसे के लेवल तक ये कंटिन्यू कर सकता है। बट हुआ क्या, अभी मैं इसको हटा देता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो एक साइडवेज पैटर्न बनते गया, एक फॉलिंग वेज पैटर्न बनते गया, अगर मैं ऐसा बनाऊँ तो। और फाइनली हमें मिला यहाँ पर एक ब्रेकआउट, ब्रेकआउट मिल गया गाइस। तो ब्रेकआउट मिलने के बाद क्या होता है, ब्रेकआउट मिलने के बाद स्टॉक में एक बड़ी कैंडल बनती है, फिर बड़ी कैंडल बनती है। तो धीरे धीरे ये इस लेवल अठारह रुपये के आसपास, अठारह रुपये से ऊपर तो ये जाएगा ही जाएगा, मैं अभी से कह देता हूँ, क्योंकि इसमें प्रॉपर ब्रेकआउट मिला है। क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पर भी कुछ उसी तरीके का पैटर्न बना था और स्टॉक यहाँ से ऊपर की ओर गया था, और यहाँ पर भी उसी तरीके का पैटर्न है तो यहाँ से भी ऊपर की ओर जाएगा। तो गैस यहाँ पर अगर आप चाहो तो आपका फिफ्टी परसेंट भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि प्रॉपर ब्रेकआउट है और स्टॉक नीचे के लेवल पे भी हमें मिल रहा है, तो आप बिल्कुल इस लेवल पे इन्वेस्ट कर सकते हो। और वही अगर मैं बताऊँ, वही अगर मैं बताऊँ तो इस लेवल पे कि आपको अपना फिफ्टी परसेंट और कब इन्वेस्ट करना है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो इस लेवल से स्टॉक ने रेजिस्टेंस सपोर्ट लिया, ऊपर गया, फिर नीचे आया, सपोर्ट लिया, फिर ऊपर जा रहा है। तो कहीं ना कहीं ये साइडवेज जाके इस लेवल तक तो आएगा ही आएगा। तो इस लेवल पे आप और फिफ्टी परसेंट इन्वेस्ट कर सकते हो, स्टॉक जा सकता है सीधा ऊपर। और पच्चीस का ही टारगेट आपको रखना है, पच्चीस का ही टारगेट आपको रखना है। पच्चीस रुपये के टारगेट से ये हो सकता है रिवर्सल ले ले, या पच्चीस के टारगेट को ब्रेकआउट दे दे तो बड़े-बड़े टारगेट हमारे अचीव हो सकते हैं। सो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर बीस पैसे की गिरावट है और one point forty five percent के हिसाब से स्टॉक गिरा है और एक महीने में पैंतीस पैसा गिरा है स्टॉक और छः महीने में पिचासी पैसा और ईयर ऑन हाफ के पैटर्न पे दस रुपये स्टॉक बढ़ गया है। अब देखेंगे स्टॉक में क्या कुछ हुआ है। ओपन हुआ था चौदह रुपये के प्राइस पे, हाई लगाया था चौदह रुपये दस पैसे का और लो लगाया था तेरह रुपये चालीस पैसे का। Market cap four point sixty one thousand crore का मार्केट कैप है और रेशियो फोर्टी पॉइंट फोर्टी एट का है। और मार्केट कैप के हिसाब से क्लियरली पता चल जाता है कि एक मिड कैप स्टॉक है। अब अगर बात करें फिफ्टी टू वीक्स का हाई और लो, तो अठारह रुपये पच्चीस पैसे का हाई है, तीन रुपये जीरो पाँच पैसे का लो है। तो हाई भी हमने देख लिया है और लो भी हमने देख लिया और अठारह रुपये पैंतीस पैसे तक तो ये जाएगा ही जाएगा। रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल चौदह रुपये दस पैसे का है, सेकेंड चौदह रुपये चालीस पैसे का और थर्ड है चौदह रुपये साठ पैसे का। सपोर्ट लेवल तेरह रुपये साठ पैसे का है, सेकेंड तेरह रुपये चालीस पैसे का और थर्ड है तेरह रुपये दस पैसे का।
और वही बढ़ते हैं रजिस यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस की ओर, तो प्राइस परफॉर्मेंस में भी डे बाय डे इंक्रीमेंट हो रहा था, बट कहीं ना कहीं थ्री इयर्स पहले डाउन चले गया था, काफ़ी बड़ी गिरावट आई थी minus fifty one point sixty nine percent. But अगर देखा जाए तो वन ईयर और ईयर एंड हाफ का प्लस में है, फिर थ्री मंथ्स और वन मंथ का माइनस में है, फिर अभी ये वन वीक का प्लस में आ गया है। अब बात करेंगे हम क्या कुछ इसमें वॉल्यूम्स है, तो 59 लाख के आसपास का इसमें ट्रेड वैल्यू आपको देखने को मिल जाएगा। यस्टरडे की अगर बात करें 85 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है और कॉम्बिनेंट डिलीवरी है 85 लाख और वन वीक के एवरेज यहाँ पर अगर देखा जाए टू करोड़ का ट्रेड वैल्यू और टू करोड़ का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। वन मंथ के एवरेज में अगर देखें तो टू करोड़ का ट्रेड वैल्यू है और टू करोड़ की है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। सो बढ़ते हैं कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की ओर। तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में अगर देखा जाए तो 83% जो लोग हैं वो बिल्कुल यहाँ पर बाय कॉल दे रहे हैं और 17% लोग सेल कॉल। और रेवेन्यूज़ में देखें तो ईयर ऑन ईयर रेवेन्यूज़ गिरे हैं। 2017 में दस हज़ार तीन सौ पचानवे करोड़, 2018 में नौ हज़ार पाँच सौ बयानवे करोड़, 2019 में आठ हज़ार दो सौ एक करोड़, 2020 में सात हज़ार पाँच सौ बासठ करोड़ और 2021 में सात हज़ार नौ सौ चौंतीस करोड़। वही नेट प्रॉफिट की बात करें तो प्लस में है, देखा जाए 2017 2018 प्लस में था, 2019-20 माइनस में, फिर 2021 प्लस में चले गया 427 करोड़। तो कहीं ना कहीं ये बैकअप जो रिकवर करने, बाउंस बैक करने की कोशिश कर रहा है। सो बात कर लेते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की। तो एफ I S और डी I S इसमें अभी भी एक्टिव है। 3.3% के साथ एफ I S है और D I S three point fifty one percent के साथ। प्रमोटर्स 24.98% की होल्डिंग प्रमोटर्स की है और पब्लिक होल्डिंग है 68.21%। तो यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अच्छा है। सो वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कर दो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.